नमस्कार छात्रों, प्रणाम। मेरा नाम आर पद्मजा, मैं पालवंचा बोल्लेरगुड़म पाठशाला में हिंदी अध्यापिका हूँ। सभी को हिंदी डिजिटल कक्षा के लिए स्वागत है। आज हम हम सातवीं कक्षा का पाठ, पहला पाठ मन करता है। इस पाठ के बारे में हम ज्ञान प्रदान लेंगे और इस पाठ में जो मुख्य विषय है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। लेखक ने इस पाठ में बालकों में जो काल्पनिक शक्ति रहते हैं, उस काल्पनिक शक्ति के भावनाओं से जो अनुभव करते हैं, इस अनुभवों को अनुभव को हमारे सामने प्रया कर सामने लाने के लिए प्रयास किया है। हम भी इस पाठ के बारे में जान लेंगे। बच्चों, सब लोग अपने पाठ्य पुस्तक, उत्तर पुस्तिका और पेन सामने रख लीजिए। मैं जो विषय बताती हूँ उसमें जो मुख्यांश है वो जो शब्दार्थ जैसे मुख्यांश को लिख लीजिए और खोलो तुम्हारा पाठ्य पुस्तक। हमारा पाठ का नाम क्या है? पाठ का नाम है कि मन करता है। देखो टेक्स्ट बुक में देख लीजिए। देखो मन करता है वो पाठ है ना, इस पाठ कविता पाठ है, कविता विधा की पाठ है। इस कविता का लेखक कौन है? लेखक का नाम है सुरेंद्र विक्रम। इधर देखो, सुरेंद्र विक्रम जी है कविता का लेखक। लेखक यानी लिखने वाला। पहले मैं इस कविता को गायन करूंगी। अच्छा, ध्यान से सुनिए। मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊं, मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊं, मन करता है तितली बनकर दूर दूर तक उड़ता जाऊं, मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाऊं, मन करता है चिड़िया बनकर ची ची चू चू शोर मचाऊं, मन करता है चरखी लेकर पीली लाल पतंग उड़ाऊं, बच्चों, पाठ का पाठ से संबंधित जो चित्र है, इस चित्र को ध्यान से देखो। चित्र में क्या क्या है ये देखो, वो पाठ है ना, पाठ से संबंधित चित्र ये ये क्या है? पतंग पतंग है। और इसके नीचे क्या है? रॉकेट। एक लड़का लड़का ने रॉकेट में बैठकर आसमान की ओर चल रहा है। तारे हैं और चंद्रमा चंद्रमा कैसे है? हंस रहा है बच्चों को देखकर। और इधर देखो, एक लड़का पैराशूट में उड़ रहा है है ना, आनंद ले रहा है पैराशूट में उड़कर। इधर देखो, और एक लड़का, क्या है ये? एक कुकुरमत्ता को छतरी के जैसे समझकर वर्षा का आनंद ले रहा है है ना छात्रों? देखो, और इसके सामने क्या है? मेंढक भी है। मेंढक भी कुकुरमत्ता के नीचे बैठकर लड़के लड़के के ओर देख रहा है। देखो, ये चित्र से क्या समझ में आ गई है? सबने ये लड़के, तीन लड़के हैं चित्र में, एक दो तीन, तीन लड़के हैं, तारे हैं और पतंग है, चंद्रमा है। इस चित्र को देखकर तुम सभी को खुशी आ रहा है ना, मजा आ रहे हैं ना? देखो, हमारा पाठ का अर्थ क्या है? मन करता है। मन यानी दिल, दिल क्या करने को चाहता है, इसका अर्थ यह है। चित्र के बारे में देखने से क्या समझ में आ गया तुम्हें? लेखक ने वो बच्चों के मन में जो खुशी उमंग हो रही है, इसके बारे में चित्र के जरिए हमारे सामने दिखाई दे रहे हैं, है ना? और देखो, उस नीचे वो प्रश्न है ना, पाठ से चित्र के संबंधित चित्र को सब लोग ध्यान से देख लीजिए। और नीचे प्रश्न है ना, जो प्रश्न प्रश्न का जवाब दीजिए। पहला प्रश्न क्या है? चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? बच्चा समझ में आ गए ना? छात्र, हाँ, चित्र में यानी वो ऊपर पाठ से संबंधित जो चित्र है ना, चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? चित्र में तीन लड़के हैं, पतंग है, पैराशूट है, रॉकेट है, चांद तारे हैं, आसमान, ये सभी दिखाई दे रहा है।
और दूसरा प्रश्न, लड़के क्या कर रहे हैं? लड़के क्या कर रहे हैं? लड़के ने इस चित्र में कितने लड़के हैं? एक और दो, तीन लड़के हैं, है ना? एक लड़के ने पैराशूट में उड़कर आनंद ले रहा है और एक लड़के ने वर्षा का आनंद ले रहा है और तीसरा लड़का रैकेट में बैठकर आसमान की ओर उड़ रहा है है ना? तीनों ने बहुत खुशी से है है ना? और चित्र में कुल मिलकर तीन लड़के हैं। लड़के उस प्रकार एक लड़के ने रैकेट में उड़ रहा है, एक लड़के ने पैराशूट में उड़कर आनंद ले रहा है और एक लड़का एक कुकुरमत्ता को छतरी के जैसे समझकर वर्षा का आनंद ले रहा है। और तीसरा प्रश्न है क्या है? देखो, वे एक दूसरे से क्या बात कर रहे होंगे? लड़के है ना, तीन लड़के, वो लड़के ने एक दूसरे से क्या बात बात कर रहे होंगे? क्या बात कर रहे होंगे बच्चों? बोलो। हाँ हाँ हाँ, ठीक है, ठीक बताया तुमने। क्या है, एक दूसरे से बहुत खुशी है ना, वर्षा बहुत आनंदित है ना, और आसमान में उड़ने के आनंद को एक दूसरे से बांट कर रहे हैं। वो तीनों लड़के ने जो आनंद ले रहे हैं उस आनंद को एक दूसरे से बांट कर रहे हैं। हाँ ठीक है, तीन प्रश्न का उत्तर सही दिया है तुम सब लोग। इस पाठ का मन करता है पाठ का लेखक का नाम बोले हो, सुरेंद्र विक्रम जी है है ना? हाँ अच्छा बच्चों देखो नीचे क्या है, छात्रों के लिए सूचना ये है ना। छात्र बच्चों तुम्हारे लिए सूचना ये दी गई है। सूचना क्या है? पाठ के चित्र देखो, चित्र के आधार पर कल्पना करो कि पाठ में क्या बताया गया होगा, है ना। पाठ के चित्र देखो, चित्र को देखकर तुमने क्या करना, पाठ में लेखक ने पाठ में क्या बताया गया होगा, क्या बताया गया होगा और बालकों को मन में क्या क्या अनुभव होते हैं इसके बारे में बताया गया होगा। और क्या है, इस कविता पढ़िए, कठिन शब्द और वाक्य रेखांकित कीजिए। जो पाठ है ना, उस कविता पाठ को पढ़ना है, और पढ़कर क्या करना? पाठ में जो कठिन शब्द आते हैं उस कठिन शब्दों को क्या करना? रेखांकित करना है, यानी वह शब्दों के नीचे रेखा खींचना है है ना? और शब्दों के अर्थ समझ में ना आने पर, अर्थ ना समझ में आए तो क्या करना है? मित्रों के साथ चर्चा करना है। शब्द जो कठिन शब्द तुम्हें जो शब्द कठिन लगते हैं उस शब्दों को अर्थ मित्रों से चर्चा करो। चर्चा करें तो क्या क्या होता है? शब्दों का अर्थ समझ में आता। तब तक अर्थ समझ समझ में ना आने पर क्या करना है? शब्दकोश का उपयोग करना है। नए शब्दों का अर्थ जो होता है उस शब्दों का अर्थ शब्दकोश में ढूंढना। शब्दकोश यानी डिक्शनरी, हिंदी डिक्शनरी रहता है ना, हिंदी डिक्शनरी में ढूंढ लीजिए। और शब्दों का अर्थ मिले तो, तो क्या होता है? तुम्हें कविता का भाव अर्थ ग्रहण कर सकते हैं। इसलिए जरूर तुम अपने जो कविता में कठिन शब्द है उस कठिन शब्दों को अर्थ को समझकर उस कविता को पढ़ो, है ना? हाँ, देखो बच्चों, पहले क्या है? मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊं। इस कविता में बालक के मन में जो उत्पन्न रहते हैं, बालक का मन क्या करता है? सूरज बनकर, सूरज यानी सूर्य, सूर्य कहाँ उगते हैं? आकाश में उगते हैं, है ना? सूरज के जैसे, सूर्य के जैसे सूर्य बनकर आसमान में उड़ने की इच्छा है। बालक के मन में कौन से इच्छा है? सूरज बनकर आसमान में उड़ने की। आसमान का अर्थ क्या है? आकाश। आसमान का अर्थ आकाश है। देखो, आसमान का अर्थ क्या है? आकाश। करना, बनना। सूरज, सूरज यानी सूर्य। बालक का मन यानी दिल। दिल क्या चाहता है? बालक का दिल चाहता है कि सूरज के जैसे आसमान में दौड़ लगाने के, चलने के नहीं, दौड़ लगाने का करता है, कर, दौड़ लगाने की इच्छा होता है। और क्या है? देखो आगे देखो, मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊं। और क्या करता है बालक का मन?
चंदा बनकर यानी चंद्रमा, चंद्र बनकर सब तारों पर, सब नक्षत्रों पर अकड़ दिखाना। अकड़ दिखाना यह एक मुहावरा है है ना? देखो, अकड़ दिखाना, गर्व होना, घमंड होना, यह मुहावरा यानी जातीयमु। हम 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 अपनी भाषा में मुहावरे के साथ प्रयोग करना है। यह क्या है? बालक का मन क्या चाहता है? चंदा बनकर चंद्र के जैसे तारों पर अकड़ दिखाना चाहता है है ना? और देखो आगे, मन करता है तितली बनकर। तितली तितली देखे था कभी? ये देखो, ये क्या है? तितली है। तितली रंग बिरंगे तितलियों को हम कभी कभी उपवनों में देखते हैं ना। तितली बहुत खूब सुंदर रहती है। तितली बनकर बालक का मन क्या चाहता है? तितली बनकर दूर दूर तक उड़ जाना, दूर दूर तक उड़ता जाऊं, तितली के जैसे दूर दूर तक उड़ता जाना चाहता है। हाँ छात्रों, और देखो, मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाऊं। कोयल, तुम्हें कोयल इधर देखो, हम्म कोयल, यह कोयल है। कोयल कैसे कूकती है? मीठे स्वर से, मधुर स्वर से गाती है। कोयल का स्वर मधुर रहती है। बच्चा, बालक का मन क्या चाहता है? कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाने के लिए चाहता है। और आगे देखो, मन करता है चिड़िया बनकर चीं ची चूं चू शोर मचाऊं। चिड़िया, चिड़िया यानी पक्षी। पक्षी कैसे रहते हैं? और शोर मचाते हुए आसमान में उड़ते दिखाई दे रहा है है ना? बालक का मन भी चिड़िया बनकर, चिड़िया के जैसे चीं ची चूं चू शोर मचाते हुए आसमान में, शोर मचाते हुए आसमान में उड़ने की बालक का मन करता है, बालक का मन चाहता है।
और देखो, मन करता है चरखी लेकर पीली लाल पतंग उड़ाऊं। और क्या करता है बालक का मन? चरखी लेकर चरखी लेकर पीली लाल पतंग उड़ाने के लिए। पतंग तुम सभी को समझ है ना, पसंद करते हैं ना? वो पोंगल के समय हम लोग रंग बिरंगे पतंगे उड़ाते हैं। उसी प्रकार बालक के मन भी चरखी लेकर, चरखी है हाथ में, बालक के हाथ में चरखी है ना, देखो, चरखी लेकर रंग लीले ले, लाल लाल रंग और पीले रंग के पतंग उड़ाने के लिए मन करता है है ना? अच्छा ठीक है, पढ़ो। मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊं। मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊं। मन करता है तितली बनकर दूर दूर तक उड़ता जाऊं। मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाऊं। मन करता है चिड़िया बनकर चींची चूचू शोर मचाऊं। मन करता है चरखी लेकर पीली लाल पतंग उड़ाऊं। अच्छा ठीक है, अभी देखो पाठ से संबंधित चित्र के बारे में प्रश्न है ना, जो चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? चित्र में पतंग है, चंद्र चंद्रमा हंस रहा है, आकाश में तारे हैं, चंद्रमा है, ये सभी रॉकेट, पैराशूट, तीन लड़के और मेंढक भी है। तीन लड़के अपनी काल्पनिक भावनाओं का अनुभव कर करते हुए आनंद ले रहे हैं, है ना? चित्र से संबंधित कुछ प्रश्न दिखाई दे रहे हैं, देखो। हाँ अच्छा ठीक है बच्चों, शब्दार्थ शब्दार्थ भी देख लीजिए। जो शब्दार्थ है ना, आसमान, आकाश, सूरज, सूर्य, चंदा, चांद, तारा, नक्षत्र और उड़ना उड़ना भी वो उड़ना यानी चिड़िया चिड़िया यानी क्या है? चिड़िया का अर्थ पक्षी। शोर मचाना, शोर मचाना है तो वो क्या करना है? अच्छा देखो, चरखी लेकर पतंग उड़ाना, ये सभी समझ में आ गया ना? क्या है बालक का मन ये सभी करने के लिए चाहता है। क्या क्या करना? सूरज बनकर आसमान में उड़ जाना, चंदा बनकर तारों पर अकड़ दिखाना, तितली बनकर दूर दूर तक जाना और कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाना, चिड़िया बनकर शोर मचाते हुए जाना और चरखी लेकर पीले लाल पतंग उड़ाना। अच्छा ठीक है, सभी क्या करना है? सब लोग छात्रों इस पाठ को गायन के साथ, मैं गायन करी ना अभी, ये सुनकर तुम भी उस प्रकार गायन करे तो क्या होता है, कविता पाठ आसान से कंठस्थ कर सकते हैं। इसलिए तुम क्या करना है, उस पाठ का कविता है ना, जो कविता पाठ को कंठस्थ करना है और देखकर पढ़ना, देख देख कर पढ़कर जो कठिन शब्द है उस कविता पाठ में कठिन शब्दों को नीचे रेखा खींचिए और सब कठिन शब्दों का अर्थ समझ में ना आने से मित्रों के साथ चर्चा करो। चर्चा करें तो समझ में आता, तब भी नहीं आए तो क्या करना, शब्दकोश में उस शब्दार्थों को ढूंढ कर उस कविता का अर्थ ग्रहण करना चाहिए, है ना बच्चों। अभी क्या करना है, उस कविता पाठ को पढ़ना है, कंठस्थ करना है और हम हम लोग फिर दूसरा क्लास में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।